नमस्कार उज्जैन, मैं हूं आकांक्षा पिवाल और आप देख रहे हैं Abhay News का इक्कीस अगस्त सोमवार का बुलेटिन। खबरों की ओर आगे बढ़े उसके पहले देखते हैं कुछ खास हेडलाइंस। नाबालिग लड़की के साथ चार लड़कों ने किया गैंगरेप, रात तीन बजे ताबड़तोड़ कार्रवाई। भक्तों को दर्शन देने निकले अवंतिकानाथ। एम आई सी सदस्य ने किया कपिला गौशाला का निरीक्षण। जी पी एफ के लिए रिटायर्ड जेल कर्मचारियों का धरना प्रदर्शन। शहर काजी की सदारत में सीरत कमेटी की बैठक। रात बारह बजे त्रिकाल पूजन के बाद खुले श्री नागचंद्रेश्वर मंदिर के कपाट। तो चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। धार्मिक नगरी उज्जैन को चार युवाओं ने कलंकित करने का काम कर डाला। चारों ने एक नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म कर उसके वीडियो बना लिए। पुलिस ने दो दिन बाद मामला तो दर्ज कर लिया है, लेकिन आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। उज्जैन जैसे धार्मिक शहर को कलंकित करने वाली घटना की शुरुआत हुई सिंधी कॉलोनी स्थित सुरेश कृष्णानी के मकान से, जहां ग्राम आकासोदा निवासी सुभाष पिता जगदीश सूर्यवंशी किराए पर रह रहा था। सोलह अगस्त को वह अपनी दोस्त सत्रह वर्षीय युवती को बहला फुसला कर ले आया और उसके साथ दुष्कर्म कर लिया। सुभाष यही नहीं रुका, वह नाबालिग को प्रकाश नगर में किराए से रह रहे अपने दोस्त शुभम उर्फ शिवम के यहाँ ले गया। वहां पर तुषार पिता भारत परमार निवासी शंकरपुर जागीर तथा एक अन्य युवक ने पहले तो लड़की को बियर पिलाई और फिर सबने मिलकर उसकी अस्मत लूट ली। यही नहीं, उन लोगों ने उसके वीडियो बना लिए और उसको धमकाया भी कि अगर उसने मुंह खोला तो गैंग रेप का वीडियो वायरल कर देंगे। उधर लड़की के परिजनों ने उसके लापता होने की शिकायत कोतवाली थाने में दर्ज करवा दी। करीब छह घंटे बाद नाबालिग घर लौटी तो उसने अपने साथ हुई हैवानियत की जानकारी दी। बैंक गली निकास में रहने वाला यह परिवार जब अपनी फरियाद लेकर कोतवाली पहुंचा तो वहां से उन्हें टरका दिया गया। नतीजा ये हुआ कि पीड़ित के परिजनों ने सी एम हेल्पलाइन पर शिकायत दर्ज करवा दी। जैसे ही इस घटना की खबर पुलिस कप्तान सचिन शर्मा को मिली तो उन्होंने सत्रह अगस्त की रात तीन बजे तीन थाना प्रभारियों को पीड़िता के घर भेज उसे नीलगंगा थाने लाकर चारों युवकों के खिलाफ सामूहिक दुष्कर्म का मामला दर्ज करवा दिया। इतना ही नहीं, दूसरे दिन लड़की के बयान न्यायालय में भी दर्ज करवा दिए। अब नीलगंगा पुलिस चारों युवकों की तलाश कर रही है। पता चला है कि उन्हें परिजनों ने उज्जैन में पढ़ाई करने के लिए किराए से कमरे दिलाए हुए थे।
मेरी लड़की गायब थी, सुबह ग्यारह बजे से काम का बोल के गई थी बालिका, बीडी मार्केट किलास मार्केट के अंदर। वो बालिका को क्या है कि फिर हम हमारी बच्ची और भाभी को पहुंचाया गया वहाँ पे थाने पे, सेंटर कोतवाली थाना क्षेत्र में। वहाँ पे फिर उनको गुमशुदी के उन्होंने बोला शाम तक छः बजे तक देख लो बालिका को, मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर रिपोर्ट लिखेंगे आपकी। उसके बाद में हमारे को घटना स्थल फिर रात के मैं काम पे चले गया, शाम के मेवाड़ ढाबे पे काम करता था वहाँ पे।
वहाँ पे गया, फिर मैं साहब वहाँ से आया, फिर मेरे को मालूम पड़ी ऐसी ऐसी बात है, ऐसी घटना हुई है। मेरी गुड़िया घबरा के बोली पापा ऐसा करा इन लोगों ने, ऐसा ऐसा करा, मेरे को इस रूम पे लेगा उस रूम पे, वो उसको अता पता मालूम नहीं था। फिर ये लो ये लोटी स्कूल के इधर से,
कहाँ से उसको लेकर गए थे और कहाँ पर? अच्छा, और कहाँ लेकर गए थे और कितने लड़कों ने उसके साथ में जाती,
ये सिंधी कॉलोनी सिंधी कॉलोनी के रूम पे गए थे।
कितने लड़कों ने जाती की बच्ची के साथ?
वो चार लड़के थे श्रीमान जी।
कहाँ आपने इसकी एफ I R दर्ज कराई थी?
एफ I R दर्ज करने गया कोतवाली में, तो कोतवाली में लाड़ी वगैरह नहीं है, मेरी भाभी वगैरह सब गए, परिवार के सदस्य लोग गए। फिर उसके बाद में नाना खेड़ा गए तो बोले ये थाना क्षेत्र नहीं लगता, ये नहीं लगता। फिर मैंने उसके बाद में सी एम लाइफ लाइन पे फ़ोन लगा कर फिर बात की श्रीमान जी, मैंने फिर फिर मेरी सुनवाई हुई।
श्रावण मास में भगवान महाकाल की सातवीं सवारी सोमवार को निकाली गई। भक्तों को अवंतिकानाथ ने जटा शंकर सहित सात रूपों में दर्शन दिए। बाबा की एक झलक पाने को लालायित खड़े श्रद्धालु उस समय धन्य हो गए जब पालकी उनके बीच पहुंची। श्रद्धालुओं ने जय महाकाल का उद्घोष किया और फिर पुष्प वर्षा कर राजा धीराज का स्वागत किया। भगवान महाकाल के स्वागत में सड़कों पर रंगोली भी बनाई गई थी। सवारी निकलने से पहले श्री महाकालेश्वर मंदिर स्थित सभा मंडप में भगवान का पूजन किया गया। ठीक शाम चार बजे सवारी मंदिर से निकली। मुख्य द्वार पर सशस्त्र पुलिस बल के जवानों ने भगवान को गार्ड ऑफ ऑनर दिया। सवारी में चांदी की पालकी में भगवान चंद्रमौलेश्वर, हाथी पर मनमहेश, गरुड़ पर शिव तांडव, नंदी पर उमा महेश, ढोल रथ पर होलकर स्टेट का मुखारविंद, रथ पर घटाटोप और आखिरी में जटाशंकर का मुखारविंद शामिल रहा। सवारी में भक्त डी जे की धुन पर भक्ति में नाचते गाते चल रहे थे। सवारी महाकाल घाटी, गुदरी चौराहा, बख्शी बाजार, कहारवाड़ी से होते हुए राम घाट पहुंची। यहां शिप्रा के जल से भगवान का अभिषेक कर पूजन किया गया। इसके बाद रामानुज कोट, गणगौर दरवाजा, कार्तिक चौक, जगदीश मंदिर, सत्यनारायण मंदिर, ढाबा रोड, छतरी चौक, गोपाल मंदिर, पटनी बाजार होते हुए सवारी पुनः मंदिर पहुंची। नाग पंचमी और सोमवार का संयोग होने से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे।
अब उज्जैन शहर में आया है एक सुनहरा अवसर। टैटू इंडस्ट्री में उज्जैन की फर्स्ट फीमेल टैटू आर्टिस्ट के साथ बनाए अपना करियर। और ये लाए है आपके लिए dreadlocks, breadlocks, permanent lock band. Men and women जो अपने गंजेपन या हेयर लॉस से परेशान है तो हमारे पास है मेन एंड वुमेन के लिए विग एंड रिप्लेसमेंट की सुविधा। Hair passage all scalp parting available, hair colour, hair straightening, rebonding, keratin, botox, hair treatment और फेस ट्रीटमेंट की भी सुविधा। फुल बॉडी पियर्सिंग वो भी पेनलेस एंड अपने पसंदीदा ज्वेलरी के साथ नई टेक्नोलॉजी से। साथ ही साथ सीखे टैटू आर्ट्स, एक लाइन ड्रॉ से लेकर पूरे फेस पोर्ट्रेट पेंटिंग के साथ, पियर्सिंग एंड डेडलॉक्स, सभी कोर्सेज मिलेंगे आपको एक ही छत के नीचे, एक ही फीस में। तो चले आइए एक बार Pink Panther tattoo studio and institute. हमारा पता है D thirty nine Rishinagar Ujjain. अभी कॉन्टेक्ट करें Khushboo Panchal seven zero six seven five three eight eight one one.
केंद्रीय जेल भैरवगढ़ में हुए पंद्रह करोड़ रुपए के जी पी एफ गबन कांड में जनरल प्रोविडेंट फंड नहीं मिलने से परेशान हो रहे रिटायर्ड कर्मचारी रविवार को जेल के बाहर धरने पर बैठ गए। हाथों में तख्तियां थामे सेवानिवृत्त कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया। उनके साथ उनके परिवार की महिलाएं एवं बच्चे भी थे। कर्मचारियों का कहना था कि भविष्य निधि को लेकर स्पष्ट स्थिति नजर नहीं आ रही, जबकि शासन ने पाई पाई लौटाने की बात कही थी। अपनी परेशानी बयां करते करते उनकी आंखों से आंसू छलक पड़े। दरअसल केंद्रीय जेल भैरवगढ़ में हुए पंद्रह करोड़ के जी पी एफ गबन कांड की आग में बेकसूर कर्मचारियों को भी जलना पड़ रहा है। दो तीन महीने पहले रिटायर्ड हुए कर्मचारियों को अब तक उनकी जी पी एफ की राशि नहीं मिल सकी है। ऐसे में उन्हें जीवन यापन करने में भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। जबकि गबन कांड की जांच करने आए संचालनालय कोष एवं लेखा विभाग भोपाल के संयुक्त संचालक विश्वजीत झारिया और जेल विभाग के डी आई जी मंशाराम पटेल ने रिटायर्ड कर्मचारियों को आश्वस्त किया था कि जी पी एफ की राशि उन्हें जल्द ही मिल जाएगी। इधर सेवानिवृत्त कर्मचारियों को डर सता रहा है कि विधानसभा चुनाव के चलते जल्द ही आचार संहिता लगने वाली है। ऐसे में राशि रिलीज नहीं होगी तो वह क्या करेंगे।
फरवरी में मेरी बच्ची की शादी थी, मुझे आश्वासन दिया गया था कि ये पैसा निकाल दे, अभी तक मेरा पैसा निकला नहीं है। इस बच्ची की शादी कैसे करूँगा मैं? तो वो समझ में नहीं आ रहा, इसको जहर दूँ या मैं लूँ? हमारा पैसा खाली वापस आ जाए जो हमारा साढ़े पाँच करोड़ कर्मचारी का है। भाई इतना ही निवेदन चाहते हैं हम, हमें दूसरे पैसे से मतलब नहीं साहब। उन उनने गलती उनका बनने की, त्रिपुरा बनने की, उनकी सजा हमें क्यों मिल रही है? तो इतना ही निवेदन है साहब हमारा।
करीब ढाई से तीन महीने के लगभग मेरे को रिटायरमेंट हो गया। मेरे को डील जेल जेल डी जी साहब ने वीडियो कॉन्फ्रेंस से बोला था कि आपके खाते का पैसा आपको तुरंत मिल जाएगा। आज ढाई महीने हो गया, हमारे खाते में एक भी पैसा नहीं आया। और यहाँ श्रीमान अखेतो सेमो जी जेल में आके भी आश्वासन दिया कि आपका पैसा आपके खाते में आ जाएगा जो आपका जमा है। और हम लोगों के खाते से करीब करीब साढ़े पंद्रह करोड़ रुपए गया है, जो हम लोगों के खाते में आ आ जाए तो हम लोगों का काम हो जाए।
आपका कितना पैसा बाकी है?
हमारा करीब करीब सत्रह लाख रुपए बाकी है।
शादी थी हमारी लड़की की, राजेंद्र कुमार चैन नाम मेरा है। मेरे जी पी एफ में से चौदह लाख रुपए गया है, साढ़े पाँच करोड़ रुपया हम लोगों का है। श्रीमान जी से, मुख्यमंत्री से निवेदन है कि हमारा भुगतान जल्दी से जल्दी राशि कराई जाए, क्योंकि बेटी की शादी करना है, हमारे पास और कोई चारा नहीं है। इसलिए निवेदन चाहते हैं कि हमारा पैसा तत्काल प्रभाव से भुगतान करा जाए।
हम अब पत्रकार बंधुओं के माध्यम से यही निवेदन करते हैं कि आप हम लोगों की आवाज़ बन के वहाँ तक पहुँचाए, ताकि हमें पैसा तुरंत मिला जाए। आज ढाई ढाई महीने हो गए हैं, हमें ना तो हमारे ग्रेच्युटी मिली है ना पेंशन चालू हुई है। अब हम लोग रोड पे बैठे हुए हैं, हम लोग क्या करें, बच्चों को क्या खिलाएं।
नगर निगम द्वारा संचालित कपिला गौशाला को लेकर भाजपा और कांग्रेस के बीच टकराव जारी है। उन्नीस अगस्त को वरिष्ठ कांग्रेस नेताओं ने गौशाला का निरीक्षण किया था। इस दौरान कुछ गायें मृत मिली थी और कुछ मरणासन्न स्थिति में थी, जिसके बाद कांग्रेस नेताओं ने कहा था कि जल्द ही गौ माताओं की सुध नहीं ली गई तो पार्टी सड़कों पर उतरकर भाजपाइयों के कारनामे उजागर करेगी। इसके बाद सोमवार को एम आई सी सदस्य सत्यनारायण चौहान ने गौशाला का निरीक्षण किया और सभी व्यवस्थाओं को बेहतर ढंग से संचालित होना बताया। एम आई सी सदस्य चौहान ने कहा कि गौशाला में गायों के भोजन के लिए चारा, भूसा, पानी और स्वास्थ्य संबंधित सभी व्यवस्थाएं बेहतर है। यहाँ चिकित्सकों की टीम भी उपस्थित रहती है जो नियमित जांच करती है। गौशाला में कुछ पशुओं का मृत होना बताया गया था, लेकिन वे मृत नहीं थे। खराब मौसम के कारण कुछ पशुओं की ऐसी हालत हो जाती है। उन्होंने कांग्रेस नेताओं पर कटाक्ष करते हुए कहा कि यहां आकर राजनीति ना करें। निरीक्षण के दौरान जोन अध्यक्ष सुनील श्रीवास, पार्षद हेमंत गहलोत भी मौजूद थे।
जो लोग गाय पालते हैं और ऐसी गाय जिनका उपयोग नहीं, उनको छोड़ देते हैं, उसको गाय को हम यहाँ लाकर नगर पालिका निगम उनकी देखरेख करती है, उनको खिलाने पिलाने का भी काम करती है। साथ ही यहाँ बारह सौ गाय है, पूरे शहर की बारह सौ गाय यहाँ पर है और ये सब पूरे शहर में पॉलीथीन खाई हुई गाय है। कई गाय एक्सीडेंटल गाय भी यहाँ पर मौजूद है। अभी बीच में हमारे साथी कांग्रेसी भाई नेतागिरी करने आए थे और जो बीमार गाय है उसको मृतक बता गए और अभी भी यहीं बैठी हुई है गाय, जबकि यहाँ पर पूरी सेवा, यहाँ अभी आपने देखा होगा कि खाने के लिए शुक्ला है, हमारा जो हरा घास है वो भी बराबर समय पे आता है। यहाँ पर चौबीस घंटे डॉक्टर की व्यवस्था है। ये सिर्फ राजनीति करते हैं और कुछ नहीं करते हैं। और आवारा पशुओं की भरमार पूरे शहर में है, वो आप बारह सौ से ऊपर हम यहाँ रख नहीं सकते, जगह नहीं है। इसलिए नेतागिरी ना करते हुए कांग्रेसी भाइयों से निवेदन है कि वो भी गाय, ये गौशाला है, उसमें अपने कांग्रेस पार्टी से कुछ अनुदान कराएं ताकि यहाँ कम से कम गाय को भरपेट पैसे वो मिलने की व्यवस्था करते हैं या देखने आते हैं, कुछ अनुदान की राशि तो दें कांग्रेसी भाई।
भविष्य की चिंता छोड़ो, पंडित गोविंद गुरु से नाता जोड़ो। ना कोई पैसा ना कोई फीस, बस लीजिए गुरु जी का आशीष। आज ही जाने अपनी हर समस्या का समाधान। संपर्क करें nine eight two seven zero three zero four one five या nine three zero two two three zero four one five. हमारा पता आठ अलगदाम कॉलोनी, सावे रोड, उज्जैन।
सीरत कमेटी की वार्षिक बैठक राइन मैरिज हॉल में शहर काजी खलीकुर रहमान की सदारत में हुई, जिसमें कई निर्णय लिए गए।
सीरत कमेटी अध्यक्ष मोहम्मद जाकिर गबू बाबा चिश्ती और शहनवाज कैप्टन लाला ने बताया कि सितंबर माह में बारह रबीउल अव्वल हजरत मोहम्मद साहब के पैदाइश के दिन निकलने वाले जुलूस की तैयारियों के संबंध में चर्चा हुई। साथ ही नए सदस्यों को भी जोड़ा गया। बैठक में पूर्व सदर शाकिर भाई खालवाल, हमीद दादा, हाजी नूर भैयू भाई, सैयद मकसूद अली, शाहिद सिद्दीकी, पूर्व पार्षद रहीम लाला, हाजी फहीम सिकंदर, अखलाक हुसैन उपस्थित रहे। मीटिंग में आए सभी नए पुराने सदस्यों का साफा बांधकर इस्तकबाल किया गया।
अब उम्मीद इस बात की है कि ये जुलूस आने वाले वक्त के अंदर, क्योंकि सीरत कमेटी की नई तश्कील भी हुई है और उस नई तश्कील के अंदर तकरीबन तकरीबन अस्सी लोगों को और जोड़ा है ताकि सीरत कमेटी वसी हो सके। और वसी पैमाने की असल वजह इतनी सी है कि इस जुलूस को एक अच्छे अंदाज में कौम देखना चाहती है और जिस अंदाज के अंदर कौम देखना चाहती है वो नुमाया होना चाहिए, क्योंकि जुलूस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस है और उस जुलूस को उसी अंदाज में होना चाहिए। इसी वजह से सीरत कमेटी को वसी किया गया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि नए सदर गबू बाबा को जो बनाया गया है वो उस उम्मीद के ऊपर खरे उतरेंगे और वो ये न समझे कि वो अकेले हैं। सीरत कमेटी के शहर के अंदर तमाम लोग उनके साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि सीरत का मसला है, कोई शख्स उसके अंदर ये नहीं कह सकता कि हम उसके अंदर जुड़े हुए नहीं हैं। इंशाअल्लाह वही तक़वियत देंगे सभी लोग।
सीरत कमेटी की जो है आज मीटिंग जो है जनाब शहर काजी खलीकुर रहमान साहब की सरपरस्ती, पूर्व सदर हाजी शाकिर हुसैन भाई खालवाला की सरपरस्ती, रहीम लाला साहब की सरपरस्ती और तमाम वर्किंग कमेटी की मेम्बरान की मौजूदगी के अंदर सीरत कमेटी की मीटिंग रखी गई है, जिसमें जो है जुलूस और जलसे की तमाम बातें की गई हैं। आने वाले बारह रबीउल अव्वल को जो है जुलूस जिस तरीके से निकलता है उसी तरीके से निकलेगा और तेरह रबीउल अव्वल को टंकी चौक पे इंशाअल्लाह ताला जलसे का एहतमाम किया जाएगा।
और अब खबरें दे दनादन।
शराब तस्करी में दस सालों से फरार नगेंद्र पिता भगवान सिंह निवासी चपलाना को मंदसौर पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपी ने बताया कि वह साधु का वेश धरकर उज्जैन में फरारी काट रहा था। राजस्थान से फरार चल रहे तीस हजार रुपए के इनामी मोस्ट वांटेड बदमाश रणजीत सिंह निवासी बजरंगगढ़ थाना हनुथिया जिला प्रतापगढ़ को जयपुर सी I D ने उज्जैन से गिरफ्तार किया है।
ये था Abhay News का आज का बुलेटिन। अगर खबरों को लेकर आपके पास कोई फीडबैक हो या कोई जानकारी हो तो हम तक कमेंट सेक्शन या इनबॉक्स के जरिए जरूर पहुंचाएं। फिर मुलाकात होगी नए बुलेटिन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।